सब इजी में स्वागत है देखिए क्या करते हैं कि MS Excel जब खूल जाता है तो सबसे पहले क्या करिए कि इसको बड़ा कर लेजिए जिसे बोलते हैं हम लोग जो मिन कर लेंगे इसको ताकि सेल जो है बड़ा बड़ा दिखने लगे यह चोटे चोटे बॉक्स देखे जिसे सेल अब यह बड़ा बड़ा दिखने लगा तो क्या करेंगे पहले कि इसमें ही काम करेंगे अब ओप्शन को नहीं देखेंगे गुरूप सब गुरूप को नहीं देखने जाएंगे कॉमांड को देखने नहीं जाएंगे फर्मूला देखने नहीं जाएंगे सबसे पहले इसमे right up down तो यह इधर उदर जाता है अब क्या करेंगे कहीं पर आजाएंगे अगर मालीजय के पास शिफ लेते हैं अगर right करते हैं right करते तो एक से ले रहा है ठीक है अगर 44 पर है अगर down करते हैं तो एक ले रहा है बहुत बढ़िया लेकिन अगर Ctrl & Shift लेते हैं यहां से और आगे बढ़ते हैं राइट की तरफ तो पूरा जो इंट्री के रहे हैं जहां तक वहां तक सेलेक्शन लेगा अगर फिर डाउन कर देते हैं और Ctrl & Shift ले हुए हैं तो पूरा सेलेक्शन लेगा इस बात को याद रखेंगे फिर से समझनेते हैं चो वालिस के पास है और Ctrl के साथ में बढते हैं नीचे की तरफ देते हैं फिर आगे बढ़ते हैं जाएंगे तो पूरा रैट चला जाएगा इस तरह से सेलेक्शन होगा नहीं, तो दूसरा तरीखिए यह है की पूरा एक बार में सेलेक्ष करना उससे हम कह सकते हैं करने दूर में data entry के का में क्या होगा किये रहेंगे उसमें क्या होग losers सेलेक्सन लग जाए गुशनक जाता है में उसके बढ़ कमांड देन तीन में करेंगे छाम करेंगे की ता इसके बाद करेंगी अर गहां करेंगे बर्रेक का लग चुका है इतना ही काम करेंगे आज के वीडियो बस इतना ही तब तक लिए इजाज़त धन्युक्त